हेलो दोस्तों welcome back to my channel और आज मैं जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाली हूँ, उसका नाम है द सीडिंग यह मूवी 2023 में रिलीज़ हुई थी और अगर हम इसकी रेटिंग्स की बात करें तो इसकी IMDb rating five stars out of ten है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा मूवी एक्सप्लेनेशन वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें। मेरा वन के सब्सक्राइबर फैमिली पूरा करने के लिए तो देर नहीं करते और बढ़ते अपने मूवी एक्सप्लेनेशन की ओर। तो मूवी की शुरुआत होती है एक छोटे से बेबी को दिखाते हुए, जो उस डेजर्ट में अकेला घूम रहा होता है, अपनी ममा को पुकारते हुए। और हम उस बेबी के हाथ में एक इंसानी उंगली को देखते हैं, जो वो बेबी चपाकर खाने की कोशिश कर रहा होता है। और ये बेबी किसका है और वहाँ पर अकेले क्या कर रहा है, ये तो हमें मूवी में आगे पता चलेगा। सीन शिफ्ट होती है और हम एक Wyndham स्टोन नाम के आदमी को देख पाते हैं, जो पेशे से एक फोटोग्राफर होता है और वो बड़ी दूर से ट्रेवल करके आया था उस डेजर्ट में, सिर्फ़ सोलर एक्लिप्स के क्लियर शॉट के लिए। जिसके बाद जब वो वहाँ से लौटने लगता है, तब उसे वहाँ पर एक बच्चा पेड़ के छांव में बैठकर रोता हुआ मिलता है, जो उससे बताता है कि वो खो गया है और अपने पेरेंट्स को ढूंढ रहा है। और तब Wyndham को उस पर दया आ जाती है और वो उसकी हेल्प करने की सोचता है। लेकिन तब वो बच्चा एकदम से उठकर Wyndham के कार के ऑपोजिट डायरेक्शन में बढ़ने लगता है। ये कहकर कि उसके पेरेंट्स उस ओर गए हैं। तब Wyndham भी उसके पीछे पीछे जाता है, क्योंकि वो उस बच्चे को डेजर्ट में अकेला नहीं छोड़ सकता था। लेकिन जैसे ही चलते चलते शाम ढलने वाली होती है, Wyndham रास्ता भटक चुका था और वो बच्चा Wyndham का हाथ झटक कर एक क्रिपी स्माइल देकर वहाँ से एकदम से गायब हो जाता है। उसके स्माइल को देखकर तो ऐसा ही लग रहा था जैसे वो बच्चा चाहता था कि Wyndham रास्ता भटक जाए, जिसके बाद हम Wyndham को ठंड में ठिठुरते हुए देखते हैं, जिसके पास ना तो अब खाना बचा था और ना ही पानी, क्योंकि उस बच्चे ने जानबूझकर उसकी वाटर बॉटल को खाली कर दिया था। तब Wyndham से ठंड के कारण रहा नहीं जाता और वो यहाँ वहाँ गर्म जगह की तलाश में भटकने लगता है और भटकते हुए वो पहुँच जाता है एक जगह पर जो चट्टानों से घिरा हुआ था और उन चट्टानों के बीच में उसके धरा पर उसे एक टीने का घर दिखाई देता है और वहाँ पर वो एक लेडी को गाते हुए सुनता है और उस घर तक नीचे पहुँचने के लिए वहाँ पर सीढ़ियाँ बिछी हुई थी। तब Wyndham उन सीढ़ियों के सहारे नीचे उतर जाता है और घर में पहुँचने के बाद वो उस एलिना नाम की लेडी से जब मदद माँगता है, तब वो कुछ नहीं सुनती और उसे अंदर आने के लिए बोल देती है। और उस वक्त तो Wyndham को लग रहा था कि वो काफ़ी लकी है और ये लेडी बहुत ही ज़्यादा हम्बल है, क्योंकि अंदर आने के बाद एलिना उसे खाना भी ऑफ़र करती है। लेकिन Wyndham काफ़ी ज़्यादा टेंस था, इसलिए वो खाना ही नहीं खाता और पानी पीकर सो जाता है। और जब बीच रात में उसकी आँख खुलती है, तब वो एलिना को बिना कपड़ों को देख लेता है। लेकिन Wyndham ठहरा शरीफ प्रोफेशनल इंसान और वो औरत के मोह में नहीं पड़ता। और सुबह होते ही बिना एलिना को बताए वो घर से भागने की कोशिश करता है। लेकिन जैसे ही वो बाहर आकर देखता है, वो बिछी हुई सीढ़ियाँ आधी गायब हो चुकी थी। और Wyndham जब एलिना से पूछता है कि वो सीढ़ियाँ कहाँ गई तो वो कहती है कि वो लोग उसे उठा ले गए होंगे। और वो लोग कौन थे, ये वो Wyndham से ठीक से नहीं बताती। मतलब वो किसी भी बात का ठीक से जवाब ही नहीं देती।
तब Wyndham वहाँ चट्टानों पर से चढ़कर ऊपर से निकलने की सोचता है, लेकिन नाकामयाब ही रहता है, क्योंकि उन चट्टानों पर चलना मौत को गले लगाने के बराबर था। तब Wyndham थक हार कर बैठ जाता है और उसे मजबूरन उस रात को भी वहीं पर रुकना पड़ जाता है। लेकिन Wyndham हार नहीं मानता और वो दूसरे दिन भी एक क्लॉ हैमर की मदद से चट्टानों पर चढ़ाई करने की कोशिश करता है और वो आधी दूरी का रास्ता तय भी कर लेता है। लेकिन तभी ऊपर से कुछ बच्चे एक जानवर का सर Wyndham की ओर फेंक देते हैं, जिसे देखने के चक्कर में Wyndham का बैलेंस बिगड़ जाता है और वो सीधा आकर जमीन पर गिरकर बेहोश हो जाता है। और जब वो होश में आता है तो वो दर्द से चिल्लाने लगता है, क्योंकि वो क्लॉ हैमर उसके लेग में स्टेब हो चुका था। तब एलिना Wyndham की चीख सुनकर उसकी मदद के लिए आती है और उसका इलाज भी करती है। तब रात में रेस्ट करने के बाद वो दूसरे सुबह फिर से लंगड़ाते हुए वहां से निकलने के लिए एलिना को घर से बाहर निकाल कर लेकर आता है और वो उससे कहता है कि वो उन बच्चे को बुलाए और उसकी मदद करे वहां से निकलने में। तब एलिना कुछ भी नहीं कहती, ना ही वो उसकी मदद करने का कोई वादा करती है, बल्कि वो तो कहती है कि वो उसकी देखभाल करेगी। लेकिन Wyndham को वहां पर नहीं रहना था, क्योंकि उसके ऊपर काफी सारी जिम्मेदारियां थीं और काफी लोग भी उस पर डिपेंडेंट थे और वो वहां पर अपनी जिंदगी को नष्ट नहीं करना चाहता था, इसलिए वो परेशान होकर बैठ जाता है। तभी चट्टानों के ऊपर से एक लड़का उसकी मदद करने का वादा करता है और वहां ऊपर से वो उसकी तरफ एक रस्सी को फेंकता है ताकि Wyndham उसे पकड़कर वहां से बाहर आ जाए। लेकिन जैसे ही Wyndham आधे रास्ते पर पहुंचता है, वो लोग यानी कि वो बच्चे उसे बीच रास्ते में ही लटका देते हैं, जो एलिना भी देख रही होती है। तब Wyndham को कुछ देर लटका कर उसे धूप में झुलसाने के बाद वो बच्चे ऊपर से उसके ऊपर टॉयलेट करने लगते हैं और उसे बहुत ही ज्यादा परेशान भी करते हैं। और इसके बाद वो रस्सी से यहाँ वहाँ उसे स्विंग करने लगते हैं, जिस वजह से Wyndham का सर चट्टानों से टकराने की वजह से वो बेहोश हो जाता है और एकदम से लटक जाता है। तब एलिना वहां पर आकर उन सबको बहुत डांटती है और कहती है कि वो लोग ये सब कुछ बंद करें, और वो लोग तब तुरंत ही एलिना की बात भी सुन लेते हैं। तब रात में जैसे ही Wyndham होश में आता है, वो वापस से बाहर भाग जाता है, क्योंकि उसे वहां पर नहीं रहना था। लेकिन वो तो पूरी तरह से घायल था और बाहर जब वो चट्टानों पर उन बच्चों को देखता है, वो समझ चुका था कि वो बच्चे उसे वहां से कभी नहीं जाने देंगे, इसलिए वो अपने फेट को एक्सेप्ट कर लेता है और एलिना के साथ में रहने के लिए मान जाता है जब तक कि वो ठीक नहीं होता। तब एलिना अपने ट्रंक में से उसके लिए एक आदमी के कपड़े निकालती है और वो उन कपड़ों को कहाँ से लाई थी ये Wyndham उससे पूछता भी नहीं। तब दूसरी सुबह Wyndham घर के बाहर मिट्टी में कुछ बीज डालकर छोटी मोटी खेती करने की सोचता है ताकि वो अपने आप को बिजी रख सके और उसका टेंशन थोड़ा कम रहे। और था तो वो पूरा इलाका बंजर रेगिस्तान, लेकिन पता नहीं कैसे वहाँ की जमीन बड़ी उपजाऊ थी, जो बात Wyndham को हैरान कर रही थी। और तभी उसी वक्त वहाँ पर एक लेपस नाम का लड़का आता है और ऊपर से रस्सी के सहारे उन तक खाने पीने और जरूरत के सामान पहुंचाकर वहां से चला जाता है, जिन सामानों से Wyndham को सिर्फ दारू पसंद आता है।
और वो उसी के घटा के पूरे दिन लगाता रहता है। तब Wyndham सरप्राइज़ रह जाता है कि ये लोग उन लोगों को बाहर निकलने भी नहीं देना चाहते और मरने भी नहीं देना चाहते। मतलब कि ये चाहते क्या है? क्योंकि Wyndham को लग रहा था कि उससे पहले एलिना उनकी पहली विक्टिम थी, जिसे उन लोगों ने वहाँ पर कैद करके रखा है। तब Wyndham पूरे दिन दारू पाने के बाद टेंशन में इतना ज़्यादा दारू पी लेता है कि वो बिल्कुल से झूलने लगता है। और जब एलिना उसे पीने से मना करती है, तब वो उससे कहता है कि वो कोई बच्चा नहीं है और यही ड्रिंक करने की आदत उसकी लाइफ लाइन को कम करने वाला था, जिसका अंदाज़ा उसे बिल्कुल भी नहीं था। और तभी इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए एलिना जानबूझकर Wyndham के सामने निवस्त्र होकर आ जाती है, ताकि Wyndham अपने होश खो दे और उसका ये प्लान कामयाब भी रहता है। और तब वो दोनों उसी रात इंटीमेट भी हो जाते हैं। तब एक रोज वो देखता है कि उसके ढाले हुए बीज पौधों में परिवर्तित हो चुके हैं और जब वो मिट्टी में हाथ फेर रहा होता है, तब उसे मिट्टी में से एक आदमी की रिंग और कार की चाबी मिलती है, जिसका अभी तो उसे कोई अंदाज़ा नहीं होता कि वो किसका है, लेकिन अंतिम समय में हो जाएगा। जिसके बाद वो जब घर के अंदर जाता है, तब एक बूढ़ी महिला की पोर्ट्रेट को देखकर वो एलिना से पूछता है कि वो कौन है। तब एलिना उससे बताती है कि वो फ़र्स्ट मदर है। तब Wyndham उससे पूछता है कि क्या ये तुम्हारी ग्रैंड मदर है? तब एलिना Wyndham से इसके बारे में कुछ साफ़ साफ़ बताती नहीं और वो कहती है कि उसकी माँ कहती है कि बाहर की दुनिया मिराज की तरह है, इसलिए वो बाहर की दुनिया नहीं देखना चाहती और यही उसका फेट है। और यहाँ तक तो बातें सारी ठीक ठाक चल रही थी, लेकिन इसके बाद वो Wyndham को एक झटके वाली न्यूज़ बताती है कि वो प्रेग्नेंट है, जो सुनकर Wyndham को शौक लग जाता है। और वो इस गलती के लिए एलिना को ब्लेम करता है कि उसने ये सब कुछ डिज़ाइन करा था। तब एलिना कहती है कि वो उसे उस बच्चे का फादर बनने के लिए फोर्स नहीं कर रही, जिसके बाद हम देखते हैं कि उन बच्चों ने उसके प्लांट्स को उखाड़ दिए हैं, जो एलिना वापस से जाकर प्लांट कर देती है। और उसके इस एक्शन से ऐसा लगता है जैसे उसे Wyndham से हमदर्दी है, लेकिन कोई नहीं समझ सकता कि एलिना के मन में क्या चल रहा है। तब दूसरी सुबह लेपस वापस से Wyndham के पास आता है, क्योंकि वो पढ़ना लिखना सीखना चाहता था और वही अकेला एक ऐसा बच्चा था जो बाहर की दुनिया देखना चाहता था। वो उन राउडी बच्चों से बिल्कुल अलग था। तब Wyndham उससे कहता है कि वो नीचे से उसे कैसे पढ़ाएगा, इसके लिए तो उसे उसे ऊपर ले जाना पड़ेगा। और साथ ही वो उससे कहता है कि अगर वो उसे वहाँ से बाहर निकलने में मदद करेगा तो वो उसे और एलिना को अपने साथ में ले जाएगा और फैमिली की तरह रहेगा। और ये सारी बातें एलिना के सामने ही चल रही थी। तब लीपस कहता है कि उसे पैलेस से बाहर जाना अलाउड नहीं है और वो जगह शायद उनके लिए एक पैलेस की तरह थी। लेकिन लीपस Wyndham की मदद करने के लिए राजी हो जाता है। लेकिन तभी वहाँ पर एक दूसरा राउडी लड़का आकर पहुँच जाता है, जिसने शायद उनकी सारी ही बातें सुन ली होती है और वो तब लीपस को लेकर वहाँ से चला जाता है। और तब उस रात Wyndham और एलिना साथ में अच्छी बातें बातें करते हैं और सो जाते हैं। तभी उसी रात को हम उन सारे ही बच्चों के चेहरे पर खून लगा हुआ देखते हैं, जो बड़ी ही क्रूरता से कोई स्पेल बोल रहे होते हैं। और वो लोग इतने आक्रोश में क्या कर रहे थे, ये तो हमें बाद में पता चलेगा। और तब सुबह जैसे एलिना घर से बाहर निकलती है, वो चीखने चिल्लाने लगती है और रो रही होती है, क्योंकि बाहर लीपस को उन बच्चों ने मारकर रस्सी से बांधकर लटका रखा था, जो देखकर एलिना बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाती है, क्योंकि लीपस एलिना का ही बेटा था।
जो किसी और आदमी से इंटीमेट होकर एलिना ने प्राप्त किया था। और Wyndham के लिए भी ये बात बहुत ही ज़्यादा शॉकिंग थी, लेकिन फिर भी वो लीपस की मौत से दुखी था। तब एलिना गुस्से से Wyndham के ऊपर थूकने लगती है, क्योंकि लीपस की जान इसीलिए गई थी क्योंकि लीपस ने Wyndham की मदद करने का प्रॉमिस करा था। तब आक्रोश में आकर एलिना Wyndham को मार मार कर बेहोश कर देती है। और दोबारा हम जब Wyndham को देखते हैं, तब वो एक केज में बंद होता है और ये काम किया था एलिना ने। और उसने Wyndham को वहाँ पर एक दो दिन से कैद नहीं रखा था, बल्कि काफ़ी महीनों से कैद रखा था, क्योंकि Wyndham के फेशियल हेयर और सर के बाल काफ़ी ज़्यादा बड़े हो चुके थे और उसका मानसिक संतुलन भी बिगड़ चुका था उस कैद में रहकर। और एलिना तब रोज आती और उसे खाना देकर चली जाती ताकि वो ज़िंदा रहे। तब तक के लिए जब तक कि उसका बच्चा पैदा नहीं हो जाता। तब एक दिन Wyndham को वहाँ पर एक लड़की नज़र आती है, जो शायद एक हाइकर थी। तब बेचारा Wyndham उससे मदद माँगता है और वो लड़की ये समझ भी जाती है उसकी हालत देखकर, जिससे Wyndham बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है। लेकिन उसकी ये उम्मीद की किरण तुरंत ही बुझ जाती है, क्योंकि वो लोग उस लड़की को ले आकर Wyndham की आँखों के सामने ही खत्म कर डालते हैं, जिससे Wyndham बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाता है। और Wyndham ये समझ चुका था कि ये सब कुछ जो कुछ भी हो रहा है, ये वो बच्चे अपने मर्ज़ी से कम और एलिना के इशारों से ज़्यादा कर रहे हैं। और एलिना के ही कहने पर लीपस को मारा गया था और इस लड़की को भी। और वो अकेला ही पहला आदमी नहीं था जिसके साथ ये सब कुछ हुआ था। और उससे पहले भी काफ़ी सारे आदमी वहाँ पर आकर फंसे थे और एलिना ने उन सारे आदमियों से इंटीमेट होकर बच्चे प्राप्त किए थे। और वो रिंग और वो कार की चाबी उन्हीं में से किसी एक आदमी की होगी। और तब रात में Wyndham केज में से एलिना के बच्चों को देख पाता है, जिनमें से एक आकर उसे खाने के लिए फ्रूट देकर चला जाता है। और वो सब वहाँ पर इकट्ठा हुए थे cult सेरेमनी के लिए, क्योंकि एलिना प्रेग्नेंट थी। और हम यहाँ पर ये जान पाते हैं कि वो सारे बड़े वाले बच्चे जो थे, वो थे एलिना के भाई और उनसे छोटे वाले बच्चे एलिना के बेटे थे। तब इसके दूसरी रात को जब एलिना Wyndham के पास आती है उसे गर्म बिस्तर देने के लिए, तब Wyndham अपना आखिरी चाल चलता है ताकि वो वहाँ से आज़ाद हो जाए। और वह एलिना से कहता है कि वो उस बच्चे का पिता बनने के लिए तैयार है और वो हमेशा उसका ख्याल रखेगा और वो उन सारे बच्चों का पिता बनेगा। और वो तो उसका स्लेव बनने के लिए भी राज़ी था। तब एलिना कहती है कि उसे उससे जो चाहिए था वो उसे मिल गया था और वो है Wyndham का सीड, यानी उसका अंश। और सीड एक जगह पर रुकते नहीं, बल्कि वो तो हवा के साथ में बह जाते हैं और Wyndham उसके लिए सिर्फ़ एक सीड है। और साथ ही में वो उससे ये भी कहती है कि यहाँ आने के बाद उसके पास ना तो कभी चॉइस थी और ना तो कभी रहेगी, भले ही वो उसका स्लेव बनने के लिए तैयार हो। और आगे वो कहती है कि डेजर्ट में कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं जाती और ये कहकर वो वहाँ से रवाना हो जाती है। तब Wyndham उससे प्लीड करता है कि वो या तो उसे आज़ाद करे या फिर उसे जान से मार डाले, लेकिन एलिना पर इन बातों का कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। तब दूसरी सुबह एलिना को लेबर पेन शुरू हो जाता है और वो अकेले ही चीज़ को तो हैंडल कर नहीं सकती थी, इसलिए वो Wyndham को फ्री कर देती है हेल्प के लिए। तब Wyndham पहले तो एलिना की मदद करने की सोचता है, लेकिन तभी वो ऊपर देखता है कि सीढ़ियाँ फिर से बिछ गई हैं, जो देखकर वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है और उस ओर बढ़ने लगता है।
क्योंकि उसे तो एलिना से अब प्यार है ही नहीं, क्योंकि उसने उसके साथ में इतनी क्रूरता जो बरती थी। और तब वो एलिना को उसकी हाल पर छोड़कर उन सीढ़ियों की तरफ़ बढ़ने लगता है, बिना एलिना की परवाह किए। लेकिन उसके कदम तब रुक जाते हैं जब वो अपने बेबी की रोने की आवाज़ सुनता है, जो जन्म ले चुकी थी, और वो थी एक बेबी गर्ल। तब Wyndham उसे उठाकर अपने गले से लगा लेता है और बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है। और एलिना तब उससे कहती है कि वो अपनी बच्ची को पढ़ाएगी, लिखाएगी और बहुत ही ज़्यादा प्यार भी करेगी, क्योंकि एक दिन ये भी माँ बनेगी और अपने उद्देश्यों को पूरा करेगी। और वो तब Wyndham को उस बच्चे को उसे देने के लिए thank you बोलती है। और तभी एलिना का भाई पीछे से आकर Wyndham का गला रेत कर उसे मार डालता है, क्योंकि अब उन्हें Wyndham की कोई जरूरत नहीं थी। सीन शिफ्ट होता है और हम एलिना को Wyndham की चीजों को समेट कर ट्रंक में संभाल कर रखते हुए देखते हैं, जिसके बाद वो अपने रोते हुए बेबी को कडल करके उसे चुप कराने की कोशिश कर रही थी। और बाहर हम Wyndham की बॉडी को सड़ते हुए देख पाते हैं, जो वर्म्स का खाना बन चुका था और शायद इसीलिए वहाँ की मिट्टी इतनी ज्यादा फर्टाइल थी। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। तो दोस्तों, मूवी के स्टार्टिंग में हमने जो उस बच्चे को देखा था जो इंसान की उंगलियां चबा रहा होता है, वो उंगली शायद Wyndham की थी और वो बच्चा एलिना का था, क्योंकि हम यहाँ पर देख सकते हैं कि Wyndham की एक उंगली गायब है। और शायद इस मूवी में ह्यूमन ईटर कैनिबल का भी कॉन्सेप्ट था, भले ही हमने एलिना को कुछ ज्यादा फ्लैश वगैरह खाते हुए नहीं देखा। और ये पूरी फैमिली cult से रिलेटेड थी, जिस cult की शुरुआत एलिना की दादी ने की थी, क्योंकि एलिना उसे दादी नहीं बल्कि फर्स्ट मदर कहती है। और cult की एक निशानी हम उनके पीठ पर देखते हैं, जो एलिना के भी पीठ पर था और उसके सारे भाइयों के भी। और इस cult में बाहर के किसी मेंबर को भी शामिल नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो इंसान उनका खून नहीं होता और ना ही वो कभी वफादार हो सकते हैं उनके लिए। इसलिए वो बच्चे प्राप्त करने के लिए वो अलग-अलग आदमियों का प्रयोग करते हैं और फिर उन्हें मार डालते हैं। और मारने के बाद ये लोग या तो उसे खा डालते हैं या फिर डेजर्ट के हवाले कर देते हैं। और हम देखते हैं कि एलिना के पास बेटे तो बहुत होते हैं, लेकिन बेटी एक भी नहीं थी और उनकी फैमिली बढ़ाने के लिए एक बेटी की जरूरत थी जो Wyndham ने पूरी कर दी थी। और Wyndham की बेटी की वजह से ये प्रैक्टिस कभी नहीं रुकने वाली। और यहाँ पर यह भी दिखाया गया है कि Wyndham की बेटी ने सूर्य ग्रहण के दौरान जन्म लिया है, जो कि एक तरह से बताने की कोशिश करी गई है कि Wyndham की ये बेटी कुछ ज्यादा ही ईवल होगी, जो इस फैमिली cult को आगे बढ़ाएगी और वो एलिना से भी ज्यादा खतरनाक निकलेगी। और इसी के साथ हम अपने एक्सप्लेनेशन को यहीं पर एंड करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.